किसान भाई, क्या आपको मालूम है खेती में अब ड्रोन का बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान होने लगा है। जी हाँ, इससे क्या होता है कि कम समय में अधिक उत्पादन मिलता है और फटाफट काम भी इसमें होता है और सटीक सूचना के आधार पर आपको निर्णय लेने में भी मदद मिलती है। कृषि कार्य में अलग-अलग कार्यों के लिए विभिन्न प्रकार के ड्रोन के प्रयोग से कृषि के परिदृश्य में परिवर्तन आ रहा है। ये ड्रोन सिर्फ एक उपकरण नहीं बल्कि किसानों के बेहतर मित्र साबित हो रहे हैं और ये किसानों को बेहतर तरीके से काम करने, लागत कम करने और उपज को लगातार बढ़ाने के लिए सशक्त बनाते हैं। और खेती में कई प्रकार के ड्रोन प्रयोग किए जाने लगे हैं, क्या आपको मालूम है? तो आइए आप हम जानते हैं कुछ ऐसे ड्रोन जो खेती में काम करते हैं और ये ड्रोन क्या-क्या काम करते हैं इसके बारे में भी साथ में जानेंगे। तो सबसे पहला है छिड़काव करने वाला ड्रोन। छिड़काव ड्रोन को क्रॉप डस्टिंग ड्रोन भी कहा जाता है और इस ड्रोन के प्रयोग से कृषि क्षेत्र में कीट और रोग प्रबंधन में एक क्रांति ला दी है। छिड़काव ड्रोन फसलों के लिए आवश्यक उर्वरकों, कीटनाशकों और शाकनाशियों का जो है कुशलतापूर्वक प्रबंधन करते हैं। इसके प्रभाव से शारीरिक श्रम की आवश्यकता में कमी और हानिकारक रसायनों के जोखिम में गिरावट आती है। D J I S Agras T twenty, Garud air space, aerial robotics जैसी कंपनियां भारत में ड्रोन का निर्माण कर रही हैं। प्रति लीटर क्षमता के अनुसार स्प्रे ड्रोन की कीमत और आमतौर पर 3.5 से लेकर 11.5 के मध्य है। और अगला ड्रोन है, यानी कि दूसरा ड्रोन है, वो है मैपिंग ड्रोन। जी हाँ, मैपिंग ड्रोन जो है कृषि कार्यों में प्रयोग किए जाने वाले ड्रोन में खेतों के लिए हाईटेक मानचित्रकारी की भांति है और ये ड्रोन किसी क्षेत्र के मानचित्रण के लिए उसमें उन्नत सेंसर और कैमरे की सहायता से डाटा का विश्लेषण करके सटीक मानचित्र तैयार करते हैं। ये मानचित्र किसानों को फसल की सेहत की पहचान करने, पानी की आवश्यकता का पता लगाने और मिट्टी का विश्लेषण करने में मदद करते हैं। ड्रोन द्वारा प्राप्त जानकारी के आधार पर किसान खेतों की सिंचाई, पोषक तत्वों की आवश्यकता और रोपण के संबंध में अपनी रणनीति बनाने में सक्षम होते हैं। सेंसफ्लाई E B X, Parrot Bluegrass जैसे ड्रोन एक मैपिंग ड्रोन के रूप में कार्य करते हैं। तीसरा है दोस्तों सर्वेक्षण ड्रोन। भूमि सर्वेक्षण के क्षेत्र में सर्वेक्षण ड्रोन ने क्रांतिकारी बदलाव दिया है। सर्वेक्षण के दौरान ये पूरे परिदृश्य का एक थ्री डी मॉडल बनाते हैं, जिससे किसानों को अपनी भूमि का आकलन करने और क्षेत्र के लेआउट के आधार पर प्रभावी ढंग से योजना बनाने में मदद कर मिलती है। ये तकनीक जो है मिट्टी के कटाव को रोकने, जल निकासी प्रणालियों को बेहतर बनाने और समोच्च खेती को डिजाइन करने में सहायता करती है। ये ड्रोन किसी भी प्रकार की भूमि के प्रबंधन में किसानों को प्रभावी सहायता करते हैं। Trinity F ninety plus, black दृष्टि जैसे ड्रोन का सर्वेयर ड्रोन के प्रकार हैं। चौथा ड्रोन है दोस्तों निगरानी ड्रोन।
निगरानी ड्रोन खेतों की पल पल की स्थिति की जानकारी रखते हैं। थर्मल सेंसर और मल्टी स्पेक्ट्रल कैमरों से युक्त ये ड्रोन फसल के तापमान और वर्ण क्रम में होने वाली किसी भी परिवर्तन का पता आसानी से लगा लेते हैं और ये परिवर्तन नग्न आंखों से देख पाना संभव नहीं होता है और आंखों को दिखने से पहले किसी रोग को पहचान लेना और उसकी शीघ्रता से इलाज करके फसल में बड़ी मात्रा में होने वाले नुकसान को रोककर अधिक मात्रा में फसल का उत्पादन किया जा सकता है। Parrot Anafi USA thermal imaging तकनीक से लैस एक उन्नत निगरानी ड्रोन है। पांचवा drone seeding drone. Seeding drone खेतों में बीज बोने वाला ड्रोन का एक प्रकार है। इसकी खासियत ये होती है, ये उचित दूरी को बनाते हुए उचित मात्रा में बीजों को खेतों में बिखेरते हैं। इसके परिणाम स्वरूप बीजों की बर्बादी कम होती है और फसलें भी उचित दूरी में उगने के कारण पोषक सही मात्रा में उपयोग करती हैं, जिसका परिणाम अधिक उत्पादन के रूप में होता है। ये ड्रोन विस्तृत क्षेत्र में बीजारोपण कार्य के लिए अधिक उपयुक्त होते हैं। बीज बोने की स्वचालित प्रक्रिया से किसान अपना काफ़ी समय बचा लेते हैं। एक स्थानीय भारतीय स्टार्टअप द्वारा विकसित सोइंग ड्रोन S D Z forty ने देश भर के किसानों का ध्यान आकर्षित किया है और ये ड्रोन सटीक बीज प्लेसमेंट सुनिश्चित करता है और अंकुरण दर भी बढ़ाता है। छठा ड्रोन है दोस्तों मौसम। कृषि में मौसम महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है और मौसम ड्रोन तापमान, आर्द्रता, हवा की गति और वर्षा सहित वास्तविक समय का वायुमंडलीय डेटा एकत्र करते हैं। ये जानकारी किसानों को मौसम परिवर्तन का अनुमान लगाने और सिंचाई, कटाई और फसलों को प्रतिकूल परिस्थितियों से बचाने के बारे में समय पर निर्णय लेने में मदद करती है। स्काईलिंक मौसम ड्रोन मौसम डेटा संग्रहण के लिए गेम चेंजर बन गया है। जैसे जैसे तकनीक आगे बढ़ती रही, हम उम्मीद करते हैं कि हम और भी अधिक परिष्कृत ड्रोन कृषि क्षेत्र में प्रवेश होंगे, जिससे खेती के परिदृश्य में क्रांति आएगी और देश में खाद्य सुरक्षा में योगदान मिलेगा। तो दोस्तों, ये तो रहे खेती के मित्र ड्रोन जिनकी थी जानकारी, लेकिन अगले एपिसोड में हम मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार किसान भाई।